नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel पर। मैं हूं kritarth melkani और आज के इस वीडियो में हम पार्ट 5 कवर करेंगे। जैसा कि आप सब लोगों को पता ही होगा, जितने हमारे सब्सक्राइबर्स जुड़े हुए हैं हमारे साथ, कि इससे पहले 4 पार्ट्स मेरे आ चुके हैं, जिसमें मैंने फर्स्ट और सेकंड पार्ट में आपको MCQs कवर कराए जो लास्ट ईयर CBSE 2020 में पूछे गए थे। एंड अगर आप लोगों को लग रहा हो कि यार ये एमसीक्यू पे वीडियो क्यों बना दी, मतलब पिछले साल में इतने सारे क्वेश्चन तो होंगे नहीं, तो देखिए आप लोग बिल्कुल सरप्राइज होंगे। मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि लास्ट ईयर आपके 5 टोटल सेट्स थे जिनमें कंप्लीटली डिफरेंट क्वेश्चंस थे। उनके अंदर भी जो 5 सेट्स थे उनके अंदर जो 3 सबसेट होते हैं हर एक सेट में, उसके अंदर भी कुछ कुछ डिफरेंट क्वेश्चन थे। तो देखिए कंप्लीट क्वेश्चन बैंक है आप लोगों के लिए एक तरह से मैं कहूँ तो, प्लीज इनको पढ़ के जाइएगा। इनमें से आपके 50 टू 90% तो क्वेश्चन आपके आ सकते हैं, ये चांसेस हैं मैं भी कहूंगा, क्योंकि देखिए ये क्वेश्चन जो लास्ट ईयर सीबीएसई ने सैंपल पेपर भी निकाला था उसमें भी काफी ज्यादा क्वेश्चन आपके एक्चुअल एग्जाम में आए थे, तो इन क्वेश्चंस को जरूर पढ़िएगा। ये पार्ट 5 है वीडियो का, पार्ट 4, 3, 2, 1 ये सब आ चुके हैं। इसके नेक्स्ट एक लास्ट पार्ट आएगा पार्ट 6, जिसमें हम बचे हुए वन वर्ड सेंटेंस कंप्लीट करेंगे। उसके बाद ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन की पूरी सीरीज जो लास्ट ईयर सीबीएसई में पूछी गई history में वो कंप्लीट हो जाएगी। तो क्वेश्चन नंबर 1 पढ़ने से पहले मैं एक चीज हमेशा की तरह आप सभी लोगों से कह दूं कि वीडियो को लाइक तो आप कर ही दोगे, वो मुझे पता है, क्योंकि आगे चल के क्वेश्चंस आपको लगेंगे बहुत हेल्पफुल हैं तो आप लाइक कर दोगे, पर सब्सक्राइब करना कई लोग भूल जाते हैं एंड शेयर शायद कोई नहीं करता है, बट कोई बात नहीं, इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 1 है, what was the last message of Buddha to his followers. देखिए थिंकर्स बिलीव्स एंड बिल्डिंग से आप लोगों का क्वेश्चन है कि 92 पेज में आप लोगों को मिल जाएगा, आप चाहे तो अभी खोल के देख सकते हैं कि बुद्ध का लास्ट मैसेज क्या था अपने फॉलोअर्स को। मतलब जब उन्होंने महापरिनिर्वाण अटेन, अटेन किया, जब उनकी डेथ हुई, उससे पहले उनका लास्ट मैसेज क्या था अपने जितने भी फॉलोअर्स थे उनको। तो देखिए आप लोगों ने एक सुना भी होगा कि अप्पो दीपो भव इसे हिंदी में कहा जाता है, इंग्लिश में है be lamps unto yourself as all of you must work out your own liberation. तो यही चीज है कि यार आ, मतलब कोई दूसरा आपको गाइड नहीं कर सकता, तुम्हें खुद का ही लैम्प बनना पड़ेगा, बी योर ओन लैम्प। खुद ही आप लोगों को हर चीज करनी पड़ेगी। अ, जैसे लिबरेशन अटेन करने की बात की है तो कोई दूसरा आपको नहीं करेगा, मतलब अ, कोई दूसरा आपको लिबरेशन अटेन करके नहीं दिला सकता, वो आपको खुद ही करना पड़ेगा। तो यही एक क्लास मैसेज है इनका, और हिंदी में बता चुका हूँ, इसको कहते हैं अप्पो दीपो भव, बी योर ओन लैम्प। पर देखिए एग्जाम में अगर आए तो प्लीज ये लाइन एक बार लर्न कर लीजिएगा, अगर हो सके तो, वैसे प्लीज लर्न कर ही लीजिएगा, क्योंकि देखिए 1 मार्क के क्वेश्चन में ज्यादा होता नहीं है, बट क्या पता कोई टीचर मार्क्स आपके डिडक्ट कर दे, उनको अप्रोप्रिएट ना लगे तो, इसलिए ये लाइन जरूर लर्न कर लीजिएगा, लास्ट ईयर सीबीएसई में आया है। क्वेश्चन नंबर 2 पे आते हैं, तो क्वेश्चन नंबर 2 है आप लोगों का, who was the guru of Kabir.
अब गुरु कह लीजिए या परसेप्टर कह लीजिए, कुछ भी आप लोगों से पूछा जा सकता है, दोनों का मतलब एक ही होता है, मैं बता दूं आप लोगों को। तो कबीर के गुरु का नाम क्या था ये आप लोगों को लर्न करना है। इनके गुरु का नाम था गुरु रामानंद। और देखिए एक और चीज कहूंगा, कबीर के गुरु हों या मीराबाई के गुरु हों, इन जितने भी आप लोगों को भक्ति एंड सूफी ट्रेडिशन में गुरु ये सब चीजें दी गई हैं उनके नाम प्लीज लर्न कर लीजिएगा। मीराबाई के गुरु का नाम भी आया था और वो मेरे ही सेट में जो मतलब मैं मेरे को पेपर मिला था उसमें मीराबाई के गुरु का नाम लिखना था। तो आगे वो आप पढ़ेंगे उस क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर थ्री है, name the Lingayat devotee who led a new movement in Karnataka in twelfth century. तो देखिए सबसे पहली बात आप लोगों को यहाँ पर बता दूं कि भक्ति एंड सूफी ट्रेडिशन से आप लोगों का क्वेश्चन है। आप लोगों को उस लिंगायत डिवोटी का नाम बताना है जिन्होंने कर्नाटक में बारहवीं शताब्दी ट्वेल्थ सेंचुरी में एक नया मूवमेंट चलाया। वीराशैव ट्रेडिशन कह लीजिए आप उसको, या लिंगायत एक तरह से ट्रेडिशन जो था, उनका नाम आप लोगों को बताना है वो कौन थे। तो ये थे आपके बसवाना, इनका नाम जरूर लर्न कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, लास्ट ईयर पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर फोर है, what was the main reason for announcing direct action day by the Muslim League in 1946। मतलब अगस्त 1946 के यहाँ पर बात की गई है। तो डायरेक्ट एक्शन डे की एग्जैक्ट डेट है आप लोगों की सिक्सटींथ अगस्त 1946, याद कर लीजिएगा, जरूर पूछी जाएगी। अब आपको इसका रीजन बताना है। तो देखिए रीजन की मैं बात करता हूँ तो रीजन यही था कि जब पाकिस्तान ने अपना सपोर्ट कैबिनेट मिशन से हटा लिया, मतलब पहले वो कैबिनेट मिशन में जो प्लान था कि इंडिया का जो स्टेट होगा वो पार्टीशन होके कैसा होगा, मतलब कौन सा पार्ट मतलब मुस्लिम मेजोरिटी को मिलेगा, कौन सा माइनॉरिटी, क्या कॉन्फेडरेशन, ये सब चीजें बनेंगी। तो पाकिस्तान ने अपना सपोर्ट हटा लिया था, विड्रॉ कर लिया था। पहले सपोर्ट किया था कैबिनेट मिशन को, पर उन्होंने ये कहा कि हमें एक सेपरेट स्टेट चाहिए। उन्होंने पाकिस्तान की डिमांड करी, तो इसीलिए पता कि पाकिस्तान की डिमांड को वो जीत लें, क्योंकि अगर देखिए हिंदू मुस्लिम एक तरह से लड़ेंगे, दंगे होंगे, तो वो एक कह सकते थे कि देखिए हमारी कंट्री मतलब आपकी कंट्री में हम हमारी कम्युनिटी सेफ नहीं है, इसीलिए उन्होंने डायरेक्ट एक्शन डे अनाउंस किया और उस दिन मैसिव स्केल पर किलिंग्स हुई कैलकाटा में। तो आई होप आप लोगों को क्लियर हुआ हो। Question number five, why were the French keen to take away the eastern gateway of Sanchi Stupa to France? तो आप लोगों को ये बताना है इस क्वेश्चन में कि जो फ्रेंच थे वो उनका ईस्टर्न गेटवे, जो सांची स्तूप का ईस्टर्न गेटवे था, उसे फ्रांस ले जाने में इतना इंटरेस्ट क्यों था, मतलब वो इतना ज्यादा क्यों चाहते थे कि हम सांची स्तूप के ईस्टर्न गेटवे को फ्रांस ले जाएं। तो इसका आंसर है to display in a museum in France. तो देखिए सभी लोगों से मेरा ये कहना है, जितने भी बच्चे देख रहे हैं, जितने मेरे छोटे भाई बहन देख रहे हैं, मतलब जो ट्वेल्थ में इस साल, उनसे मेरा यही कहना है कि अगर आप चैप्टर पढ़ते हैं तो देखिए इस तरह के क्वेश्चन भी आपसे पूछे जा सकते हैं कि मतलब फ्रेंच लोग क्यों ले जाना चाहते थे ईस्टर्न गेटवे को, सांची स्तूप को फ्रांस तक। तो ध्यान से पढ़िएगा बिल्कुल, और कहीं पर भी कोई भी दिक्कत आए किसी भी सब्जेक्ट में कमेंट कर दीजिएगा। आप लोग देख भी सकते हो कि जितने भी बच्चे मुझसे कुछ भी पूछते हैं मैं जरूर आंसर करता हूं, तो बिल्कुल मत डरना, बिल्कुल कोई यहाँ पर झिझक नहीं, कोई हेजिटेशन नहीं, बिल्कुल पूछ लेना।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है why were the stupas venerated venerated का मतलब आप लोगों का होता है फेमस। तो आप लोगों को ये बताना है कि स्तूप इतने फेमस क्यों होते हैं, इतने मशहूर क्यों हैं। तो उनका, उसका रीजन है कि स्तूप में बुद्ध के जो रेलिक्स हैं, मतलब जो उनके रिमेन्स हैं, या फिर आप लोग एक तरह से कह सकते हो उनकी जो एक तरह से याद है, मतलब उनकी जो चीज़ें वो इस्तेमाल करते थे, वो जो भी चीज़ें हैं वो सब आपकी स्तूप में रखी जाती हैं। और जो चीज़ में रखी जाती है उसे हम कहते हैं रेलिक कास्केट। रेलिक कास्केट जो स्तूप होता है उसके अंदर रेलिक कास्केट एक बक्सा होता है, आप लोगों को दिखता नहीं है कि वो अंदर होता है स्तूप के, उसमें बुद्ध के रिमेन्स जो होते हैं, या फिर आप एक तरह से कह सकते हो जितने भी बुद्ध के फॉलोअर्स हों, बड़े-बड़े जो अच्छे-अच्छे मतलब फेमस फॉलोअर्स थे उनके रिमेन्स होते हैं, और जो मतलब बुद्धा जो चीजों को इस्तेमाल करते थे वो सब चीजें रखी जाती हैं स्तूप्स के अंदर। तो पेज नंबर 96 में आप लोगों को मिल जाएगा। यही कारण है जिसकी वजह से आपके स्तूप जो हैं वो काफी फेमस हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है define the concept of bodhisattva या बोधिसत्व आप लोग कह लीजिए। तो आंसर आंसर चाहें तो आप लोग पढ़ सकते हो, बट मैं एक्सप्लेन करूंगा इसको क्योंकि देखिए काफी कंफ्यूजिंग लैंग्वेज में लिखा है। तो देखिए क्या था बोधिसत्व का कंसेप्ट कैसे इमर्ज हुआ इसकी बात करें तो बुद्धिज्म में पहले जब बुद्ध ने एक तरह से आप लोग कह लीजिए एनलाइटमेंट अटेन की बोधि ट्री के नीचे, पीपल के पेड़ के नीचे, तो उन्होंने उन्हें काफी ज्यादा ये माना जाने लगा बुद्धिज्म में ये, ये माना जाने लगा कि आप लोगों को अगर मोक्ष की प्राप्ति करनी है तो पहले आपको आ, मतलब खुद के ही एफर्ट से, मतलब खुद से ही अच्छे कर्म करके आप लोगों को मोक्ष प्राप्त होगा। पर बाद बाद में ये देखा जाने लगा कि लोगों ने ये समझा कि बुद्ध जो हैं वह वो हमें मोक्ष दिला सकते हैं। मतलब पहले तो ये था कि आप खुद के कर्म से ही मोक्ष पा सकते हो, पर बाद बाद में लोगों ने ये मानना शुरू कर दिया कि जैसे बुद्ध ने अपने बलबूते पर खुद से मोक्ष की प्राप्ति की, वैसे ही बुद्ध हमें मदद कर सकते हैं मोक्ष प्राप्त करने में। तो इस तरह से बोधिसत्व का कंसेप्ट इमर्ज हुआ, जिसमें क्या था कि लोग अपने बलबूते पर एक तरह से आप लोग कह लीजिए एनलाइटमेंट पाते थे, मतलब मेडिटेशन करके उन्हें ज्ञान की प्राप्ति होती थी, बुद्ध जैसे ही ज्ञान की प्राप्ति होती थी, बुद्ध ज्ञान जिसे हम कहते हैं। पर वो ऐसा नहीं करते थे कि वो मोक्ष प्राप्त कर लेते थे, बल्कि वो उस ज्ञान की प्राप्ति करके दूसरे लोगों की मदद करते थे मोक्ष प्राप्त करने में। तो बोधिसत्व बहुत इंपॉर्टेंट बन गए। इसी के साथ बुद्ध के साथ बोधिसत्व की पूजा भी की जाने लगी बुद्धिज्म में। तो यही था बोधिसत्व का कंसेप्ट कि वो लोग मतलब मोक्ष की प्राप्ति नहीं करेंगे, वो ज्ञान प्राप्ति करके एक तरह से बुद्ध का ज्ञान लेके, पूरी ज्ञान की प्राप्ति लेके दूसरों की मदद करेंगे, मोक्ष प्राप्त नहीं करेंगे। तो बोधिसत्व ये लोग थे। तो बोधिसत्ता अगर नॉर्मली ये तो था आपसे बोधिसत्व का जब कॉन्सेप्ट आपसे पूछा जाए, अगर आपसे नॉर्मली पूछा जाता है कि बोधिसत्ता कौन थे, तो बोधिसत्ता वो लोग थे were perceived as deeply compassionate human beings who accumulated merit through their efforts. तो मतलब मेरिट का मतलब वही है कि ज्ञान की प्राप्ति करते थे थ्रू देयर एफर्ट्स। इसके साथ साथ आप लोग लिख सकते हो यहाँ पर to help others achieve salvation. तो आई होप आप लोगों को क्लियर हुआ हो।
क्वेश्चन नंबर एट है आप लोगों का differentiate between Vaishnavism and Shaivism. तो देखिए इसमें आप लोगों को अंतर बताना है वैष्णविज्म और शैविज्म। अगर हम नॉर्मल बात करें तो देखिए बहुत आसान है। वैष्णविज्म वो लोग फॉलो करते हैं जो लोग विष्णु को मानते हैं, मतलब विष्णु को एज अ प्रिंसिपल डेटी, मुख्य भगवान के रूप में विष्णु भगवान की पूजा करते हैं। और शैविज्म वो लोग होते हैं, वो आ, मतलब एक तरह से वो ट्रेडिशन होता है जिसमें शिव जी की पूजा की जाती है। शिव बहुत एक मतलब प्रिंसिपल डेटी की बात करें तो एक मुख्य भगवान के रूप में माना जाता है। आप लोग देख भी सकते हो कि Vaishnavism is a form of Hinduism within which Vishnu is worshipped as the principal deity, whereas Shaivism is a tradition in with within which Shiva is regarded as the chief god. मतलब मुख्य जो भगवान है उन्हीं की बात है। वैष्णविज्म में विष्णु भगवान को माना जाता है और शैविज्म में शिव जी को। और एक और बात मैं करूँ आप लोगों से, अलवार और नयनार की बात आती है तो मैं हर वीडियो में आप लोगों को बताता हूँ, आसान लर्न करने का बहुत आसान फॉर्मूला है वी ए एन एस, ये तीन चार अल्फाबेट्स को लर्न कर लीजिएगा, बिल्कुल काम आप लोगों का आसान हो जाएगा। तो देखिए आप लोगों को लर्न करना है विष्णु अलवार्स, मतलब जो अलवार होते हैं वो विष्णु को मानते हैं और जो नयनार होते हैं वो शिव जी को मानते हैं। तो बिल्कुल आसान चीज है, इस तरह से आप लोग अच्छे से लर्न कर सकते हो। तो आई होप आप लोगों को क्लियर हुआ हो। क्वेश्चन नंबर नाइन है name the book written by Al Biruni on religion, philosophy, astronomy and laws of India. तो आप लोगों को उस किताब का नाम बताना है जो अल बरूनी ने लिखी है इंडिया के religion, philosophy, astronomy and laws के बारे में। तो देखिए बहुत इजी इस बुक का नाम है। इस बुक का नाम है आप लोगों का किताब उल हिंद। तो प्लीज नीचे से कमेंट करके ये मत लिखिएगा क्योंकि मैं जानता हूँ कि ये ये चैप्टर जो है इस साल नहीं है, बट देखिए नेक्स्ट ईयर के जो बच्चे हैं, मतलब जो अभी इलेवेंथ में, जो नेक्स्ट ईयर ट्वेल्थ में जाएँगे, वो भी इस वीडियो को एक ना एक दिन जरूर देखेंगे, मुझे पता है, तो उनके लिए जरूर है ये क्वेश्चन। तो आप लोग चाहे तो वैसे जनरल सवाल है, लर्न कर लीजिएगा, बहुत आसान है, मैं कहूंगा लर्न कर ही लो, बाद में भी काम आ सकता है। क्वेश्चन नंबर टेन है name the foreign traveller who was appointed as Qazi. ध्यान रखिएगा काजी का मतलब जज होता है, of Delhi by Muhammad bin Tughlaq for several years. तो आप लोगों को उस फॉरेन ट्रेवलर का नाम बताना है जो हमारी कंट्री में आया था एंड उसे जज बना दिया गया मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा। तो इनका नाम था इब्न बतूता और ये मोरक्को से आए थे, 1333 में इंडिया पहुंचे थे और इन्होंने एक बुक लिखी थी जिसका नाम है रिहला। क्वेश्चन नंबर 11 पे आते हैं, how do you think Francois Bernier was closely associated with the Mughal court. तो इस सवाल में आपसे ये पूछा गया है कि आप लोगों को कैसे पता चलता है जो फ्रैंकोइस बर्नियर थे, जो एक डॉक्टर थे, फिलोसफर थे, इंडिया आए थे, एक फॉरेन ट्रैवलर थे, वो मुगल कोर्ट के साथ काफी क्लोजली एसोसिएटेड थे, मतलब वो मुगल कोर्ट से बहुत नजदीक थे। तो ये हमें पता चलता है क्योंकि वो फिजिशियन थे to Prince Dara Shikoh, the eldest son of Shahjahan. तो शाहजहां जो मुगल किंग थे, उनके जो बेटे थे दारा शिकोह, सबसे बड़े बेटे शाहजहां के, उनके फिजिशियन थे, इसलिए हम जानते हैं इनको कि ये फ्रैंकोइस बर्नियर काफी क्लोजली एसोसिएटेड थे मुगल कोर्ट से।
क्वेश्चन नंबर 12 पे आते हैं, name the capital of Ibrahim Lodi which was taken over by Babur in 1526। अ, तो देखिए यहाँ पर बात आई है 1526 की, ये है आप लोगों का बैटल ऑफ पानीपत नंबर 1। अ, तो पानीपत के तीन युद्ध हुए थे, पहला हुआ था आपका इब्राहिम लोदी और अकब-, आपके बाबर के बीच, ये हुआ था 1526 में। फिर आपका आता है 1556 में बैटल ऑफ पानीपत 2। अ, थोड़ा पेन यहाँ पर मेरा इतना प्रॉपर नहीं है। 1556, ये आपको हुआ था बैटल ऑफ पानीपत सेकेंड, ये हुआ था आपका अकबर और हेमू के बीच। और जो आप लोगों का नेक्स्ट हुआ था 1761 में। अ, देखिए ये डेट्स बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं किसी भी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आए। मेरे पास से कल एक, अ, आप में से एक ने सवाल भी पूछा था कि सर जो ये क्वेश्चंस हैं, अ, क्या ये कॉम्पिटिटिव के लिए हैं, तो देखिए बेसिक हर उसमें सेम ही रहता है आप लोगों का, बेसिक आप लोगों को पता होना चाहिए। बैटल ऑफ पानीपत आपका थर्ड हुआ था 1761 में बिटवीन अहमद शाह अब्दाली एंड मराठास, जिसमें अहमद शाह अब्दाली की जीत हुई थी और मराठास की हार हुई थी। और बैटल ऑफ पानीपत की बात करें तो अक-, यहाँ पर अकबर की जीत हुई थी और यहाँ पर बाबर की जीत हुई थी। तो जब इब्राहिम लोदी, आप लोगों को पता हो कि देखिए लोधी डायनेस्टी जो थी वो दिल्ली सल्तनत के थे, इब्राहिम लोधी दिल्ली सल्तनत के थे। अ, तो जब 1526 में बाबर ने इन्हें हराया, तो क्योंकि दिल्ली सल्तनत की कैपिटल आपकी दिल्ली ही थी, तो इनके कब्जे में आई दिल्ली। क्वेश्चन नंबर 13 है, who was the author of Humayun Nama. तो देखिए हुमायूं नामा एक बुक है, आप लोगों को बताना है उसके लेखक कौन है, लेखिका कौन है, जो भी हो। अ, तो देखिए इसके लेखिका हैं गुलबदन बेगम। ऑथर की हम बात करें तो हुमायूं नामा लिखी है आपकी गुलबदन बेगम ने। और गुलबदन बेगम की मैं बात करूँ तो ये बाबर की बेटी थी, और जो आपके नेक्स्ट बाबर के बेटे थे आपके हुमायूं, उनकी ये बहन थी। एंड हुमायूं के जो बेटे थे अकबर, उनकी बुआ लगती थी, मतलब बाबर की ये आप लोग समझिएगा तो बेटी थी। उसके बाद जो आपके नेक्स्ट आए हुमायूं, हुमायूं की ये बहन थी। एंड जो अकबर थे, अकबर की ये बुआ थी। तो I hope आप लोगों को क्लियर हुआ हो। क्वेश्चन नंबर 14 है, who was the author of Badshahnama. तो देखिए एक और चीज मैं बता दूं, बादशाहनामा आपकी लिखी गई थी शाहजहां के रूल के ऊपर कि उन्होंने कैसे रूल किया, उनके शासनकाल में क्या हुआ, कैसे हुआ। ध्यान रखिएगा बादशाहनामा लिखी गई थी आपके शाहजहां के रूल के, मतलब कैसे उन्होंने रूल किया इस सब पर। और जो पिछला आपने पढ़ा, अ, हुमायूं नामा, वो हुमायूं के जितना रेन था उनका एक तरह से शासनकाल, उस पर लिखी गई थी उनकी बहन गुलबदन बेगम द्वारा। अ, तो देखिए बादशाहनामा के लेखक हैं आपके अब्दुल हामिद लाहौरी। ध्यान रखिएगा ना, याद रखना है आप लोगों को कि बादशाहनामा लिखी थी आपके अब्दुल हामिद लाहौरी ने। क्वेश्चन नंबर 15 है, how far was the religious factor responsible for the revolt of 1857। अ, तो देखिए इस क्वेश्चन में ये पूछा गया कि कहाँ तक ये सही है कि जो रिलीजियस फैक्टर थे वो भी एक वजह थे जिसके कारण आपका 1857 का युद्ध हुआ या क्रांति हुई कह लीजिए।
देखिए रिलीजियस फैक्टर की बात करूँ तो एक र्यूमर था, एक अफवाह थी कि जो ब्रिटिशर्स हैं उन्होंने एक षड्यंत्र रचा है जिसमें वो हिंदूज और मुस्लिम्स जो दोनों रिलीजन है उनका धर्म भ्रष्ट करना चाहते हैं, जिसके लिए उन्होंने क्या किया, बाजारों में जो आटा मिलता है जिसे सभी धर्म के लोग अपने घरों में ले जाते हैं, चाहे वो हिंदू हो या मुस्लिम हो, उसमें वो क्या कर रहे हैं कि जो गाय, जो एक पवित्र जानवर माना जाता है आपका हिंदुइज्म में, एंड पिग्स की बात करूँ जिसे बहुत ज्यादा मतलब अच्छा नहीं माना जाता, इम्प्योर एनिमल कहा जाता है, जो बिल्कुल साफ नहीं माना जाता मुस्लिम्स में, उन दो एनिमल्स की जो बोन डस्ट है उसको आट, आटे में मिलाया जा रहा है। तो देखिए इस कारण लोगों का जो था कि यार हमारा एक तरह से धर्म भ्रष्ट करा जा रहा है, रिलीजन को हमारा पॉल्यूट किया जा रहा है, तो इसलिए उन्होंने एक तरह से ज्वलंत मुद्दा बनाया इस चीज को कि ये ब्रिटिशर्स हमारे साथ ऐसा कर रहे हैं, और इस कारण रिवॉल्ट ऑफ 1857 हुआ। तो ये र्यूमर कहा जाता है, कई हिस्टोरियंस का मानना है कि ये र्यूमर था, एक अफवाह थी जो ऐसी चली थी, पर कई हिस्टोरियंस ये भी मानते हैं कि ये सच्चाई भी थी। Question number 16, state any one provision of Gandhi Irwin pact. तो देखिए इस तरह के क्वेश्चन जरूर आ सकते हैं अगर आप लोग सोचते हैं कि यार ये क्वेश्चन कहीं जो हम पढ़ रहे हैं अभी वीडियो में, कहीं इन्होंने किसी सैंपल पेपर की बुक से तो नहीं निकाला है, तो देखिए बिल्कुल नहीं निकाला है, आप सीबीएसई की साइट जाके चेक कर सकते हो, बिल्कुल ये क्वेश्चन आप लोगों को वहां पर मिल जाएंगे। मैं बस वीडियो इसलिए बना रहा हूँ ताकि आप लोगों को ईजी पड़ जाए, वरना क्या होता है कि हमें मतलब, अ, अरेंज करने में, इस अरेंज फॉर्मेट में आप, आप, आप लोगों के लिए ला रहा हूँ कि सबसे पहले आप लोग MCQs एक साथ कर लो, फिर फिल इन द ब्लैंक्स एक साथ कर लो, फिर वन वर्ड एक साथ कर लो, ताकि आसानी हो आपको पढ़ने में। इस तरह के क्वेश्चन जितने भी अब तक आपने सीरीज में देखे हैं वो सबके सब जितने भी हैं सारे के सारे अब तक आ चुके हैं लास्ट ईयर। तो देखिए एक प्रोविजन या एक, अ, कह लीजिए कुछ भी एक पॉइंट आप लोगों को बताना है गांधी इरविन पैक्ट का क्या था। अ, तो देखिए चार पॉइंट हैं आप लोगों के पास, इनमें से कोई सा भी एक आपको एग्जाम में लिख देना है अगर ये क्वेश्चन आए। पहला कि गांधी इरविन पैक्ट साइन होते ही ये था कि सिविल डिसोबीडियंस जो मूवमेंट है वो खत्म कर दिया जाएगा, वो बंद कर दिया जाएगा, वो नहीं कंटिन्यू करेंगे। जितने भी कैदी हैं, ऑल प्रिजनर्स, जितने भी भारतीय नेता थे, अ, या फिर कह लीजिए क्रांतिकारी थे, उन सबको जेलों से रिहा कर दिया जाएगा। और salt manufacture allowed along the coast, तो सॉल्ट मैन्युफैक्चर जिसके लिए आपका, अ, गांधी डांडी मार्च हुआ था, गांधी जी ने किया था, सॉल्ट मैन्युफैक्चर को अलाउ कर दिया गया कि हाँ अब इंडियंस, अ, समुद्र तट के किनारे, समुद्र तट पर स-, नमक, नमक एक तरह से बना सकते हैं। और उसके अलावा फोर्थ कोई भी दूसरा पॉइंट आप लोग लिख सकते हो गांधी इरविन पैक्ट का, और कोई भी एक पॉइंट लिखना है, 360 पेज में आप लोगों को मिल जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 17 है, what was the salt law. तो देखिए इस क्वेश्चन में आप लोगों को बताना है कि नमक कानून क्या था। बहुत इजी चीज है कि ब्रिटिश इंडिया में जो सॉल्ट लॉ था वो जो मतलब एक तरह से ब्रिटिश सरकार थी उनको एक मोनोपोली देता था, उनको एक मतलब हक देता था कि उन्हीं के पास होगा कि वो केवल वही सॉल्ट प्रोड्यूस कर सकते थे एंड केवल वही प्रोड्यूस कर सकते थे, केवल वही मैन्युफैक्चर कर सकते थे एंड केवल वही बेच सकते थे। ब्रिटिश सरकार के अलावा नमक कोई बेच नहीं सकता था। तो यही था आप लोगों का नमक कानून या सॉल्ट लॉ।
क्वेश्चन नंबर 18 है, how did the zamindars try to remain united during the revolt of 1857? अ, तो देखिए इस क्वेश्चन में आप लोगों को बताने कि जो जमींदार थे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय वो किस तरह एकजुट रहे, किस तरह यूनाइटेड रहे। तो इसका आंसर देख लीजिए, अ, कि ये था कि उन्होंने जितने भी विलेजर्स थे उन सबसे पहले अपील की, अ, कि देखिए हमें इस ब्रिटिशर्स जो हैं उन, हैं उनके अगेंस्ट हमें लड़ना है, इररेस्पेक्टिव ऑफ कास्ट और क्रीड, टू रिमेन यूनाइटेड। हमें ये नहीं देखना है कि हम किस जाति के हैं, किस वर्ण के हैं, अ, मतलब हिंदू हैं मुस्लिम हैं, हमें बिल्कुल एक साथ रह के उन्होंने विलेजर्स को एकजुट किया। तो इस तरह से जमींदार यूनाइटेड रहे और उन्होंने मोबिलाइज किया। मोबिलाइज का मतलब होता है कि उन्हें ये कहा कि शस्त्र उठाओ, मतलब हमें लड़ने के लिए तैयार रहना है। इस तरह से उन्हें तैयार रहा और तैयार रहने के लिए कहा कि एक ट्रूप्स की आर्मी टाइप की बना ली उनकी विलेजर्स की, कि अगर कुछ भी ऐसा होता है, हमें कहीं से भी, अ, कोई मदद के लिए कहता है तो हमें बिल्कुल तैयार रहना है आक्रमण करने के लिए। मोबिलाइज का मतलब यही होता है। तो उन्होंने पूरे विलेजर्स को ये अपील करी, हमें कास्ट और क्रीड नहीं देखनी है अभी, हमें, हमें, अभी हमें एकजुट होकर लड़ना है। क्वेश्चन नंबर 19 है, what was the Rowlatt Act. तो देखिए रॉलेट एक्ट आपसे पूछा गया है, बचपन से हम पढ़ते आ रहे हैं। अ, तो सिडनी रॉलेट कमीशन जो था, एक ब्रिटिशर्स ने, अ, इसे सेटअप किया था, एक कमेटी कह लीजिए, कमीशन कह लीजिए। उसमें, अ, सिडनी रॉलेट कमीशन की रिकमेंडेशन थी कि, अ, प्रेस पर सेंसरशिप लगा देनी चाहिए, जितने मतलब कोई भी अखबार हो कुछ भी हो वो सरकार की मर्जी के विरुद्ध कुछ भी नहीं लिख सकता। मतलब अगर आपको कुछ भी छापना है तो सबसे पहले आप सरकार की मर्जी लोगे, फिर ही आपके अखबार में छपेगा। And permitted detention without trial. और रॉलेट एक्ट में ये भी था कि आपका बिना कोर्ट ट्रायल के आपको जेल में डाला जा सकता है। मतलब अगर आपने कुछ भी गलत किया, लाइक आज की हम बात करें तो आज, अ, कुछ भी कोई गलत करता है तो उसके पास कोर्ट के पास जाने का एक मतलब सबसे पहले कोर्ट का ट्रायल होता है, मतलब कोर्ट अदालत का फैसला आता है, ये सब चीजें होती है। पर रॉलेट एक्ट में ये था कि अदालत नहीं जाएगा कोई, मतलब अगर आपको ब्रिटिशर्स किसी को अरेस्ट कर लेती है सीधे जेल में डाल सकती है, मतलब कोर्ट यहाँ पर बीच में नहीं आएगा, कोर्ट का कोई लेना देना नहीं रहेगा। तो I hope आप लोगों को क्लियर हुआ हो। और रॉलेट एक्ट की बात करें तो ये 1919 में आप लोगों का आया था, अ, जिसके विरुद्ध में जलियांवाला बाग में एक प्रोटेस्ट भी हुआ था, अ, लोग जुटे थे और वहां पर, अ, जनरल डायर ने गोलियां चला दी थी और जलियांवाला बाग मैसेकर जिसे हम जानते हैं बैसाखी के दिन 13 अप्रैल 1919 को हुआ। क्वेश्चन नंबर 20 है, what made Birjis Qadir the young son of Wajid Ali Shah become the leader of the revolt in Awadh. तो देखिए क्वेश्चन में ही आप लोगों का एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि बिरजिस कादिर ये आपके सबसे छोटे बेटे थे वाजिद अली शाह, जो नवाब के, नवाब थे अवध के। तो इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि क्या कारण था जिसकी वजह से जो बिरजिस कादिर थे वाजिद अली शाह, वो अवध में जो, अ, ब्रिटिशर्स के, अ, विरुद्ध अठारह सौ सत्तावन का रिवॉल्ट हुआ अवध से, उसके लीडर बने। अ, तो देखिए इसका कारण ये था कि अवध में नवाब वाजिद अली शाह जो थे वो एक काफ़ी पॉपुलर रूलर थे। ऐसा नहीं था कि वो, अ, बिल्कुल फेमस रूलर ना हो, पर ब्रिटिशर्स ने ये कह के उन्हें एग्जाइल भेज दिया कि, अ, मतलब मिस गवर्नमेंट है, अ, कि मतलब आप लोग, आप अनपॉपुलर रूलर हैं, जनता आपको समर्थन नहीं दे रही, जबकि ऐसा नहीं था। और लोग इतने नाराज हुए जो अवध के थे, तो उन्होंने, वाजिद अली शाह के जो सबसे छोटे बेटे थे बिरजिस कादिर, उनको अपना लीडर चुना और ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट रिवोल्ट किया। तो यही एक कारण था कि उनके जो पिताजी थे वाजिद अली शाह, उनको एग्जाइल पे भेजा। इसलिए जो वहाँ के लोग थे वो नाराज थे इस बात से, क्योंकि वो काफी पॉपुलर रूलर हुआ करते थे। इसलिए बिरजिस कादिर वाजिद अली शाह के जो बेटे थे वो अवध से रिवोल्ट के लीडर बने। क्वेश्चन नंबर 21 है, in which state of India is Dholavira site of Harappan civilization located? तो देखिए धौलावीरा की बात की गई है आप लोगों से, तो बहुत इजी है, ये है आपका गुजरात में। धौलावीरा, लोथल, ये दोनों आप लोगों के गुजरात में हैं। एंड कालीबंगन की बात करें तो कालीबंगन राजस्थान में आता है, राखी गढ़ी आप लोगों का हरियाणा में आता है। क्वेश्चन नंबर 22 है, name the organisation of India which is trying to identify Harappan ruins through archaeological excavations. तो इस क्वेश्चन में आप लोगों को उस संस्था का नाम बताना है, उस भारतीय संस्था का आप लोगों को नाम बताना है जो हड़प्पन सभ्यता में हमें जो अवशेष मिले हैं उनकर, उन पर रिसर्च कर रही है, उन पर आइडेंटिफाई कर रही है कि क्या है, मतलब उस पर खोज कर रही है, समझ लीजिए। तो देखिए उस संस्था का नाम है archaeological survey of India, short में एएसआई हम कहते हैं। पर अगर एग्जाम में आए तो आप लोगों को एएसआई नहीं लिखना है। एएसआई अगर आप चाहें लिखना है तो देखिए पहले आप archaeological survey of India complete लिखिए, ब्रैकेट में आप एएसआई जरूर लिख सकते हैं। और इसकी मैं एक्स्ट्रा बात करूँ तो इसे 1861 में फाउंड किया था, स्थापना की थी इसकी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा, और पहले डायरेक्टर जनरल भी अलेक्जेंडर कनिंघम ही थे। क्वेश्चन नंबर 23 है, name the author of the story of Indian archaeology. तो देखिए यहाँ पर एक बुक का नाम आप लोगों को दिया हुआ है, the story of Indian archaeology. आप लोगों को इसके राइटर का नाम बताना है, ऑथर का नाम बताना है। इसके ऑथर थे एस एन रॉय। तो देखिए ये नाम भी बहुत इंपॉर्टेंट है, एस एन रॉय, इनको लर्न कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 24 है, name the most important deity of the Mathura region. तो इस क्वेश्चन में आप लोगों को बताना है कि मथुरा रीजन में सबसे प्रिय भगवान कौन से, सबसे लोकप्रिय भगवान कौन से हैं। तो देखिए बहुत इजी क्वेश्चन है, तो वो है कृष्ण। मथुरा में कृष्ण सबसे ज्यादा फेमस हैं। Question number 25, who was Walter Elliot. तो इस क्वेश्चन में आप लोगों को बताना है कि वॉल्टर इलियट कौन थे। वॉल्टर इलियट कमिश्नर थे गुंटूर के, जो अमरावती गए थे एंड अमरावती उन्होंने विजिट किया था अमरावती का स्तूप, and he carried away several sculpture panels to Madras that came to be called Elliot marbles. तो इस क्वेश्चन में देख लीजिए वॉल्टर इलियट कमिश्नर थे गुंटूर के। सबसे पहली चीज ये इंपॉर्टेंट है जो आप लोगों को बतानी थी क्वेश्चन में, वो अमरावती गए थे और उन्होंने अमरावती का जो स्तूप था उससे काफी ज्यादा स्कल्पचर पैनल्स थे उनको निकाला एंड वो मद्रास ले गए, जिनको बाद में कहा जाने लगा इलियट मार्बल्स। और देखिए इलियट मार्बल्स ये चीज भी बहुत इंपॉर्टेंट है, हो सकता है क्योंकि लास्ट ईयर पहला ईयर था जिसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आए तो शायद सीबीएसई ने ज्यादा हार्ड क्वेश्चन ना रखे हो, फिर भी एक चार पांच क्वेश्चन, एक दो तीन क्वेश्चन आपके हर सेट में थे जो थोड़े कंफ्यूजिंग रहे बच्चों को। तो इलियट मार्बल्स ये क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछा जा सकता है, तो वही चीजें बहुत आसान है। इलियट मार्बल्स वो आपके अमरावती स्तूप के आपके पैनल्स थे, स्कल्पचर पैनल्स थे जो वॉल्टर इलियट मद्रास ले गए, उन्हें बाद में इलियट मार्बल्स कहा जाने लगा।
क्वेश्चन नंबर 26 है डिफरेंशिएट बिटवीन जनपद एंड महाजनपद। तो देखिए ये क्वेश्चन भी आया है कि जनपद और महाजनपद में अंतर क्या है। तो जनपद है लैंड वेयर जन और पीपल सेटल्ड। जन का मतलब होता है लोग, तो जनपद का सिंपल मतलब होता है कि ऐसी जगह जहां पर लोग सेटल्ड हैं। आज के प्रेजेंट डे में बात करें तो जनपद आपका नॉर्मली डिस्ट्रिक्ट के लिए इस्तेमाल किया जाता है। या एक जनपद, मेरा जनपद नैनीताल है, मैं मतलब नैनीताल डिस्ट्रिक्ट से हूँ उत्तराखंड में, तो जनपद नॉर्मली आज के दिन आपका डिस्ट्रिक्ट के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और महाजनपद वो आपके 16 स्टेट्स थे जो राजा द्वारा शासित थे, जिन पर राजा शासन करते थे। महाजनपद में 16 में से आपका आ, सबसे पहला आपका मगध हो गया जो सबसे फेमस था, उसके बाद आपका आ, कुरु, पंचाल, ये सब जितने भी थे आप लोगों के, ये सब आपके महाजनपद थे। क्वेश्चन नंबर 27 है name the women devotee of Alvar tradition whose compositions are widely sung. तो सबसे पहले कुछ भी नहीं पढ़ते हैं, सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज जो इसमें आती है अलवर। तो अलवर ट्रेडिशन क्या होता है आप सभी लोगों को पता होगा, मैं बता चुका हूँ वीडियो में इतनी बार कि अलवर वो लोग होते हैं जो आप लोगों के विष्णु भगवान में मानते हैं। तो ये विमेन का जो डिवोटी का क्वेश्चन है, इसके आंसर है अंडल। तो अंडल विष्णु की ऐसी विष्णु ट्रेडिशन यानी अलवर ट्रेडिशन, ऐसी विमेन डिवोटी हैं, ऐसी महिला भक्त हैं जिनके जो कॉम्पोजिशंस हैं वाइडली संग, मतलब काफी ज्यादा गाए बजाए जाते थे उस समय। तो 144 पेज में आप लोगों को मिल जाएगा। तो इसी लास्ट क्वेश्चन के साथ अब हम आ चुके हैं इस वीडियो के एंड पर। लास्ट में मैं एक ही चीज कहूंगा आप लोगों से कि वीडियो को लाइक अब तक नहीं किया तो यार वीडियो लाइक कर देना, और सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो वो भी कर देना, क्योंकि मैं देखता हूँ मेजॉरिटी जो बच्चे हैं जो वीडियो देखते हैं हमारी वो सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो प्लीज कर देना सब्सक्राइब अगर आप लोगों को हमारा कंटेंट अच्छा लगता हो। और शेयर करना तो भूलिएगा ही मत, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है, जैसा मैं हमेशा कह सकता हूँ। और एक और चीज कहूंगा कि यार कई बच्चों का ये है कि वो लोग कमेंट में अपने क्वेश्चन नहीं पूछते, उन्हें डर लगता है कि यार दूसरा क्या कहेगा, हमने ऐसा क्वेश्चन पूछ दिया। तो अगर आप लोगों को ऐसा लगता है, वैसे लगना नहीं चाहिए, देखिए बिल्कुल फील फ्री होके बिल्कुल आराम से चिल करके क्वेश्चन पूछिए नीचे, मैं जरूर आंसर दूंगा। फिर भी अगर आप लोगों को लगता है तो नीचे मैं अपने कॉन्टैक्ट एड्रेस आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगा, आप लोग मुझे मेल कर सकते हो, आप लोग मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हो, कहीं पर भी मैं आप लोग की क्वेरी जरूर सॉल्व करूंगा। This was all for this video, I hope you all liked it, thank you.